क्या आपने कभी डाइमंद्स की बारिश देखी है? एक आम इंसान अपनी पूरी जिंदगी में कितनी किलोमेटर चलता है? एक न्यूबॉन बच्चे में क्या हमसे जादा हडिया होती है? ये रहे कुछ ऐसे चौका देने वाले साइंस फाक्स लेकिन इससे पहले कि हम शुरू करें, आप हमारे चानल को सब्सक्राइब जरूर करें नमस्कार और स्वागत है आपका ओन फाक्स काफे कभी सोचा है ये नाक में दम कर दिने वाले कीड़े सुनते कहां से होंगे? उनकी पेट से जी हां, इंसानों की तरह इन कीडों की कान उनकी सर पर नहीं होते इनका साउन डिटेक्टर एक पतली सी मेंब्रेन है, जससे टाइम पैनन कहते हैं ये मेंब्रेन उसके पास से आने वाली अवाजों को वाइब्रेशन में कन्वर्ट करती हैं जससे ग्रास हॉपर्स आपस में कमिनिकेट करते हैं वेट लोस करना और फिट रहना हर अनसान जरूरी समझता है लेकिन आपका यही प्लान हमारे मून पर काफी अलग होता मून पे ग्राविटी बहुत लो होती है, धर्टी से 6 गुना कम यह इसी लिए है क्योंकि मून का मास धर्टी के सिर्फ 1 परसेंट जितना होता है तो अगर धर्टी पे आपका वेट 50 किलोग्राम है तो मून पे आपका वेट सिर्फ 8.27 किलोग्राम सी होगा हमारे सोलार सिस्टम के दूर के पडोसी प्लानेट नेप्चून का अटमोस्फिरिक प्रेशर इतना जादा होता है कि वो कार्वन आटम्स को क्रिस्टलाइज कर देता है एक लाब में किये गए एक्सपेरिमेंट के बाद पता चला कि हर साल नेप्चून पे 2.2 मिलियन पाउंड डायमेंड की बारिश होती है जिसकी मार्केट वाल्यू 11 ट्रिलियन डॉलर्स है जब आप एक न्यूबॉन बेबी थे आपके हाथ पैर और मुझ सब छोटे और प्यारे से थे लेकिन एज के साथ आप बड़े होते गए और आपकी बोन्स पी एक न्यूबॉन बेबी के शरीर में कुछ 300 बोन्स होती है इनमें से कुछ बोन्स एक सौफ्ट और फ्लेक्सिबल माटीरिल की बनी होती है जिससे काटलिज कहते है यही काटलिज धीरे धीरे बोन्स के साथ रिप्लेस हो जाती है ये प्रक्रिया हमारे 25 years के हो जाने तक चलती है हर स्टार की एक life होती है और हर कुछ million साल बाद ये बड़े गर्म और bright होते है हमारा सूरज भी कुछ ऐसा ही है 2 billion के बाद ये इतना गर्म हो जाएगा कि धर्ती पर सारी नदिया evaporate हो जाएगी जिससे हमारा यहां रहना बहुत मुश्किल हो जाएगा एक ओस्ट्रिच हम इनसानों को भले रेस में हरा दे लेकिन जब दिमाग चलाने की बात आएगी ये बिना उडान के पंची बहुत पीछे रह जाएगे इन ओस्ट्रिच की आखे इनके दिमाग से भी बड़ी होती है इनके छोटे दिमाग होने की कारण ये जल्दी नहीं सूच पाते और बहुत ही जल्दी एक शिकार बन जाते है एक आवरेज और हेल्दी 80 येर्स का इंसान अपने पूरी जिंदिगी में कुछ 216 मिलियन स्टेप्स लेता है जिससे काल्कुलेट करने पर कुछ 2 लाग किलोमेटर जितना डिस्टन्स आता है यही डिस्टन्स अगर हमारे धर्ती के एक्वेटर से चले तो ये 80 येर्स का इंसान 5 बार घुम के आ जाएगा वेल तो ये थी कुछ ऐसी चौका देने वाले फाक्स अगर आपको ये विडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें